दोस्तों भागे लक्षमी का आने वाला एपिसोड आप लोगों के लिए काफी दिल्चस्प देखने को मिलेगा जब दोस्तों आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से मलिस्का आखिरकार बलविंदर को बचा लेती हैं क्योंकि दोस्तों बलविंदर अगर पकड़ा जाता तो वाकई में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती थी लेकि बलविंदर को भागाने में जो हाथ रहा है वो मलिस्का का रहा है ये बात अभी तक किसी को घर में पता नहीं लग पए साथी दोस्तों आपको कुछ बड़ी अपडेट से भी रूबारू करवाने जा रहा हूँ हूँ फलाल रिसी और आयूस को ये सक हो चुका है कि वो आखिरकार नाम लेना किसका चाहरा था बलविंदर क्योंकि उसने माल कही तो इससे मलिस्का का नाम ही आता है लेकिन दोस्तों आप लोग देख पाएंगे कि अब रिसी सांथ बैठने बालो में से नहीं है क्योंकि रिसी जानता है कि एक बार फिर से बलविंदर दुबारा अटेक करेगा और जैसे ही दुबारा टेक करेगा उसे तुरंत ही यहीं कहीं पकड़ लिया जाएगा साती दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि कहानी में वाकई में जोड़दार तुष्ट देखने को मिल रहा है क्यों कि जहां पर आप लोग देख रहे हैं कि किस तरीका से बलविंदर एक्सपोज होगा और बलविंदर के साथ में एक्सपोज होगी मलिसका अब दोनों के सवाल जवाब भी होने जा रहे हैं दोनों से ही क्योंकि बलबिंदर तो है नहीं लेकिन दोस्तों रिसी के सवाल जवाब है उस सीधा सीधा मलिस्का से ही है साथ ही दोस्तो इस बार जो कि रिसी काफी ज़्यादा खुस है क्योंकि उनकी पहली दसेरा जो था वो वाकई में लक्षमी के साथ है लेकिन इस चीज़ से खपावी है कि आखिरकार बलविंदर ऐसी खौपना चीज़ को अंजम कैसे दे सकता है क्योंकि बलविंदर है वो कुछ भी कर सकता है और रिसी आयूस और पूरी परिवार को ये तो पता लग गया है कि बलविंदर सांत बैठने वालों में से नहीं है बार बार जो कि अटेक करने की कोसिस करेगा बलिविंदर का साथ किसी और ने नहीं बलकि मलिसका नहीं दिया है साथ ही दोस्तों मिरन नाम है रोहित नागर अगर आपने मेरे यूटूब चनल सस्क्राइब नहीं किया है झाल झाल